जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Pankaj Foji study group पे। आज हम बात करने वाले हैं, कई टॉपिक को हम कवर करेंगे इस एक ही वीडियो में। तो पहला टॉपिक क्या होगा? पहला होगा कि आपकी जिन बच्चों ने जीमेल आईडी, जी हाँ, जिसने अपनी जीमेल आईडी या ईमेल आईडी फॉर्म के फिलअप के टाइम पे नहीं डाली, तो क्या उनका ADMIT CARD आएगा या नहीं आएगा, पहला टॉपिक होगा। दूसरा टॉपिक होगा कि क्या हमारे ADMIT CARD जो है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के जो किसी ने बोला है कि मेरे बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया है, मेरा फादर्स नेम गलत हो गया है, मम्मी का नाम गलत हो गया है, या आधार कार्ड का नंबर गलत कर दिया है, या बहुत सारे बच्चों ने तो ऐसा किया है कि अपने अब दो दो फॉर्म भरे हुए हैं। कुछ भी समझ लीजिए, या तो उसका पहले फॉर्म गलत हो गया था, तो क्या दोनों फॉर्म रिजेक्ट होंगे, क्या ADMIT CARD आएगा, या बहुत सारी तरह की बच्चों के मन में कन्फ्यूजन है कि मेरा फॉर्म गलत हो गया है तो क्या मेरा फॉर्म, क्या मेरा ADMIT CARD आएगा, क्या मैं एग्जाम दे पाऊंगा। दूसरा टॉपिक हमारा ये हो गया। तीसरा टॉपिक क्या होगा? तीसरा टॉपिक होगा हमारा कि क्या हमें, क्या हमारा जो एग्ज़ाम है, जो ADMIT CARD है, वो हमारा कब आने वाला है, क्या नवंबर के पहले वीक में आएगा, क्या थोड़ा डिले हो जाएगा, क्या होने वाला है। तो ADMIT CARD से रिलेटेड हम बात करने वाले हैं कि आपका ADMIT CARD कब आएगा और क्या आपका ADMIT CARD आने के साथ साथ आपका पहले आएगा या बाद में आएगा। कुछ पॉइंट्स हैं बच्चों के मन में, दिमाग में ये डाउट्स हैं कि भाई हमारा क्या होने वाला है। और सबसे फाइनल में लास्ट में हम चलेंगे, आप किस तरह से अपने तीन से चार, तीन से चार या पाँच नंबर अपने एक्स्ट्रा बढ़ा सकते हैं। अपनी इस तरह की मैं आपको स्ट्रेटेजी बताऊंगा जो मैंने खुद अप्लाई किया था, क्योंकि मैंने भी बहुत सारे ऑनलाइन एग्जाम दिए हुए हैं, तो उसके बारे में भी बात करेंगे कि आप अपनी एक छोटी सी माइनर, छोटा सा एक गलती ना करते हुए, गलती से बचते हुए आप अपना किस तरह से दो से चार नंबर बढ़ा सकते हैं। तो वीडियो में बने रहिए, चैनल पर बने रहिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Pankaj Foji study group में आपका स्वागत है। तो बढ़ते हैं। चक्षु पब्लिकेशन की SSC Constable GD से रिलेटेड एक बहुत अच्छी बुक आई है जो भर्ती 2021 को कवर करती है, जिसमें आपको 20 प्रैक्टिस सेट और आठ सौ बत्तीस सौ प्लस बहुविकल्पीय आपको क्वेश्चन मिलने वाले हैं और वो भी डिस्क्राइब क्वेश्चन होंगे। इसके अलावा चक्षु पब्लिकेशन की गाइड्स और प्रीवियस सोल्ड पेपर भी आते हैं, जिससे आप अपनी तैयारी को और मजबूत कर सकते हैं। तो सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप परचेज कर सकते हैं। तो हमारा जो पहला टॉपिक था कि मैंने जीमेल आईडी, जी हाँ, जीमेल आईडी या ईमेल आईडी अपने फॉर्म फिलअप करते हुए नहीं डाला है, क्या मेरा ADMIT CARD आएगा? आएगा तो मैं किस तरह से निकालूंगा? बहुत सारे बच्चों के कन्फ्यूजन है। ये आपको भी पता है कि जब SSC GD के थ्रू या किसी भी तरह के एग्जाम करते हैं तो एसएससी जो है आपके रजिस्टर्ड जीमेल आईडी पर आपका एक लिंक ओटीपी की तरह या आपको इन्फॉर्म करता है कि हमने एक लिंक आपको प्रोवाइड किया है, इस पे जाइए, वहां से आप अपना ADMIT CARD डाउनलोड कर सकते हैं। तो जिस, जिन बच्चों ने अपना जीमेल आईडी वहां पर रजिस्टर्ड कराया है तो उनको तो वेल एंड गुड है कि वो अपना वहां से ADMIT CARD डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन जिन बच्चों ने अपना किसी कारणवश अपना जीमेल आईडी वहां पर नहीं दिया था, वो भी जी हाँ डेफिनेटली आप अपना ADMIT CARD जो है डाउनलोड कर सकते हैं। एक या दो दिन बाद एसएससी की जो साइट होती है ओपन हो जाती है और लिंक जो है वो एक्टिवेट हो जाता है। वहाँ पर अपना रजिस्टर्ड नंबर या अपना डेट ऑफ बर्थ दूसरे तरह के करके वहाँ से भी आप अपना ADMIT CARD डाउनलोड कर सकते हैं। ये बिल्कुल है कि मोड ऑफ कम्युनिकेशन हो जाता है जीमेल आईडी, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो डेफिनेटली आप ADMIT CARD डाउनलोड कर सकते हैं। आपको इंटीमेट भी करता है थ्रू मोबाइल नंबर के थ्रू भी आपको इंटीमेट करता है एसएससी कि आपका ये एग्जाम और ऐसे ऐसे होने वाला है, यहाँ से आप कर सकते हैं। तो पहला नंबर आपका I think so clear हो गया होगा। चलते हैं दूसरे पॉइंट पे कि सर हमारा बैकग्राउंड जो है वो चेंज हो गया है, मैंने डेट ऑफ बर्थ चेंज कर दी है, आधार कार्ड में करेक्शन हो गई थी, या मेरा फोटो जो है फोटो के ऊपर जो डेट है वो नहीं डाल पाया हूँ, मम्मी का नाम गलत हो गया, बहुत सारे lots of number of question query हैं बच्चों के मन में। तो उन सबको जिन बच्चों के मन में है कि मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा या दूसरी तरह की कंफ्यूजन है, उन सब के लिए मेरा रिप्लाई ये है कि देखिए कभी भी अभी आपको नहीं पता है कि यार मेरा मेरा जो है ADMIT CARD आएगा या नहीं आएगा, आपको नहीं पता है, लेकिन आपने इस उद्देश्य से डाला है कि यार मेरा ADMIT CARD आएगा, आपने ये सोच कर डाला है कि यार मेरा ADMIT CARD आएगा और मेरी तरफ से कोई गलती ना हो। तो जब आपने ये सोचा है कि यार आपकी तरफ से गलती ना हो, तो यहाँ पर गलती क्यों कर रहे हैं? गलती इन द सेंस कि आपको जब पता ही नहीं है, आपको ये पता ही नहीं कि यार आपका फॉर्म गलत हुआ है सही हुआ है, या ना एसएससी ने नहीं बोला है कि आपका जो फॉर्म है रिजेक्ट हुआ है, तो आपने अपनी तरफ से एज्यूम कैसे कर लिया कि भाई मेरा फॉर्म गलत होने वाला है या रिजेक्ट होने वाला है? नहीं करना है, जो आपका कर्म है वो कीजिए, फॉर्म किसी का रिजेक्ट नहीं होगा। हाँ होते हैं जिसका बहुत ज़्यादा ब्लंडर मिस्टेक है, उनके फॉर्म रिजेक्ट होंगे, डेफिनेटली रिजेक्ट होंगे, ऐसा नहीं है किसी ने कुछ भी भर दिया है और उनके सबके ADMIT CARD आ जाए, कुछ के रिजेक्ट होंगे, लेकिन आप ऑटोमेटिक ही ये मान के मत चलिए कि जिनके रिजेक्ट होने उसका मेरा नाम आने वाला है, नहीं आएगा। ऊपर वाले पे विश्वास रखिए और अपनी तैयारी बिल्कुल कंटिन्यू करते रहिए। बस अपने मन में ये ठान लीजिए मेरा तो होने वाला है और मैं जाने वाला हूँ एग्जाम देने के लिए। तो लास्ट टाइम में इस तरह के विचार आपके मन में नहीं आने चाहिए। क्लियर है? जिन बच्चों के मन में ये विचार आ रहे हैं कि भाई मैं इस वजह से नहीं पढ़ पा रहा हूँ, लास्ट टाइम में होता है कि छोटी छोटी चीज़ें भी हमें पिंच करती हैं कि नहीं पढ़ पाते हैं, तो जो बच्चे भी इस तरह की उलझन में हैं कि भाई मेरा एग्जाम, मेरा ADMIT CARD आएगा नहीं आएगा या क्या होने वाला है, उनसे अगर मुझे अपना भाई मानते हैं, कुछ भी मानते हैं, गुरु मानते हैं, छोटा भाई बड़ा जो भी मानते हैं, आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप अभी से ही इन सब चीज़ों से निकल जाएंगे और अपनी पढ़ाई पे, अपनी पढ़ाई पे ध्यान देंगे और अपनी पढ़ाई को फर्स्ट प्रायोरिटी देंगे। कुछ भी हो, कल इसमें नहीं होगा, अगले में होगा, लेकिन आपको तैयारी करते रहनी है। आपको ध्यान में रखना है कि 16 तारीख से आपका ADMIT CARD आने वाला है, 16 तारीख से आपको एग्जाम स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, पॉइंट नंबर दो हमने क्लियर कर दिया। तीसरा पॉइंट है कि आपका कब होने वाला है, आपका स्टार्टिंग में हो जाएगा या लास्ट में होगा, आपका नंबर कब पड़ने वाला है, किस तरह से पड़ता है। तो देखिए ये कई फैक्टरों पर चेंज करता है कि एक तो आपका अल्फ़ाबेट नेम आपके नेम से होता है, जैसे आप डालेंगे वहाँ पे तो आपके नेम पे अलॉटेड होते हैं कि अगर मान लीजिए कि मेरा नाम पंकज है तो पी के नाम से अल्फ़ाबेट से होता है। जब मेरिट बनती है और आपका मेरा नंबर दोनों का सेम है, आपकी डेट ऑफ बर्थ भी सेम है, या दूसरी तरह की सारी फॉर्मेलिटी जब करने के बाद भी सिमिलर हो जाते हैं तो अल्फ़ाबेट से ही सब कुछ होता है। आपका पी है, मेरा पी है, उसके बाद पीछे वाले नंबर देखे जाते हैं, तो कहीं ना कहीं आप पे डिपेंड करेगा कि आपका अल्फ़ाबेट से चलता है तो आपका कहाँ पर आता है। अगर आपका पीछे खिसक जाता है सोलह, अगर सोलह नवंबर से आपका स्टार्ट नहीं होता है और लास्ट में दिसंबर में होता है, तो आपको बेनिफिट ये हो जाएगा कि आपके जो दोस्त हैं उन आपको पता चल जाएगा कि किस तरह का मोड ऑफ पेपर किस तरह से आ रहा है, पेपर का लेवल क्या है, तो वहां से आपको पता चल जाएगा। तो अभी डिपेंड कर रहा है कि आपका अल्फ़ाबेट नंबर से किस तरह से जा रहा है और किस तरह से ADMIT CARD अपलोड हो रहे हैं, किस तरह से एग्जाम का जो सिनेरियो है वो बन रहा है। ठीक है, चलते हैं पॉइंट नंबर तीन की तरफ कि आप किस तरह से अपना दो से चार नंबर या पाँच नंबर इंक्रीज कर सकते हैं। आपका सबसे बड़ा फैक्टर है, क्योंकि देखिए SSC GD में या किसी भी एग्जाम में एक एक नंबर की बहुत वैल्यू हो जाती है, और हमें तो बिल्कुल भाई इस बार तो बिल्कुल कमी पेशी नहीं छोड़नी है कि कल को हमें पछताना पड़े। तो हमें क्या करना है, पहला नंबर हमें अपना मॉक टेस्ट लगाएंगे, सब बोलते हैं कोई दिक्कत नहीं, कर लेंगे। दूसरी चीज़, आप अपने घर पे या कहीं भी आप एक प्रैक्टिस कर लीजिएगा कि हम ऑनलाइन कैसे जाएं, क्योंकि मैंने उसका दिया था, डीएसएसबी का दिया था, और वहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी आई थी ऑनलाइन एग्जाम देने में। तो एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, कभी-कभी स्किप हो जाता है, दूसरी तरह की परेशानी आ जाती है। ऑफलाइन आज प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ऑनलाइन एक दो बार दे लेना घर पर। जो फ्रेशर है वो तो हंड्रेड परसेंट देना कि आपको एक आइडिया पता चल जाएगा, बेसिक आइडिया पता चल जाएगा कि भाई किस तरह से देते हैं, किस तरह से स्किप करते हैं, किस तरह से सबमिट करते हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं दोस्त कि अगर आप प्रैक्टिस करते रहेंगे आपको बेनिफिट होने वाला है, डेफिनेटली बेनिफिट होगा, ये मेरी गारंटी है। दूसरी चीज़, लास्ट टाइम है, मौका ज़्यादा नहीं है, प्रैक्टिस करते रहिए। प्रैक्टिस सेट आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा, लेकिन ये प्रैक्टिस सेट उन्हीं के लिए है जिसने अपनी तैयारी कंप्लीट कर ली है, जो सब सब्जेक्ट पे आपका थोड़ा-थोड़ा पकड़ है। अगर आपको यही नहीं पता है कि यार ए का नंबर कितना है रीजनिंग में या बी का नंबर कितना होता है, और आप मॉक टेस्ट देने चल दिए तो क्या काम बनेगा? नहीं बनेगा। तो ये सब कुछ था। अगर अभी भी आपको कोई क्वेरी है, कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स खुला है, आप वहां से पूछ सकते हैं, या Pankaj Foji Group आप टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं, वहां से मैं आपको रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। तो ये सब कुछ था, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा।